हेलो दोस्तों आप सबका स्वागत करता हो आपके अपने सेट्योप चानल पर दोस्तों आज के सुड़े में हम बात करने वाले मतलब तीन ड्री मिलियोन की विनिंग टीम्स देखने वाले फान कोड इस्यस टीटेन हंगरी की जो मैच है डी इवी वर्सेस आर ओटे के वीच की मैच की तीन ड्री मिलियोन की विनिंग टीम्स हमको देख लेनी जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्णिंग हो सकती या फिर आप ग्रैंड लिग या स्मॉल लिग ज़रूर जीद सकते जै लेकिन मैं अल्रेडी टीन टीम में आप बना के रख चुक हूँ जिसे एक एक करके मैं आपको प्रिव्यू करके दिखाऊंगा माई टीम पर जाके किसको लेना है किसको नहीं लेना है क्याप्टन और राश क्याप्टन किसे मना सकते हैं ये सब ऑप्शन में आपको जरूर दिखूंगा लेकिन दोस्तों फिर से एक बार उडियों को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट जरू करूंगा कि अगर आपने मेरे चैनल कब तक सब्सक्राइब ने किया तो सब्सक्राइब भी कर लिजी और बेल आइकन को प्रेस करके अल पर भी क्लिक करना नाब ले ताक पर देख सकते हैं दोस्तों मैं आपको बता दो कि केपिंग में ज्यादा कुछ आप्शन नहीं है माध्यान को मैंने ले लिया है और उसके लाव एक और उप्शन है जिनका परफरमस इतना अच्छा नहीं रहा है फिर भी मैं अगली दो टीमों में से किसी में तो उनको ट्र परफरमस भी ठीक ठाकी रहा है इतना बुरा तो नहीं रहा है अगर बात करें ऑल राउंडर की तो जहेड खान को लेना ही हमें रिफत को ले रहा हूं के सानी को ले रहा हूं और मनन को ले रहा हूं तो इस तरह से चार अच्छे खासे बैट्समन मैंने आप अम आपकी बात करें तो एपराशर है यूगोरी है और एस गौतम है तो इस तरह से तीन अच्छे खासे गेन बाज भी लिए मैंने जिसमें से अच्छा परफरमस करने आले भी है और ठीक ठाक परफरमस करने आले भी गेन बाज है यहां पर अभी तक इनका शीरी शुडू ही हुई है तो ज्यादा कुछ आप्शन नहीं है मतलब ज्यादा कुछ प्लियर अभी तक फॉर्म में नहीं आये तो इस तरह से यह पहली जो टीम है वो काफी बढ़िया बनी है और संतुलित भी लग रही है कुल मिला के अगर बात करें कैप्टन और वाइस कप्टन की टॉफ को जेड खान का परफॉर्मस काफी बहतरीन रहा है दोस्तों जबरदस्त रहा है लास्ट मैच में उन्होंने बावन भी बनाए और तीन विख्टे भी उनको मिलिए तो काफी ज्यादा पॉइंट उन्होंने दिये थे तो अफकोस काफी ज्यादा मतलब 70% से भी जादा लोगोंने इ जहिर को भी काफी ज्यादा 31% लोगोंने वाइस कैप्टन मना है तो मैं उनके साथ भी वाइस कैप्टन के लिए भी जाओंगा वही रीजन है दोस्तों ज्यादा परसेंटेज मिले तो हो सकता है सच में अच्छा परफॉमस कर दे और हमें नुकसान नहों इसलिए पहली टि लगा सकते एक ग्रैंड लिग और एक स्मॉल लिग भी लगा सकते कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों तो कुल्मिला के एक अच्छे खासे टेम बन चुके और कैप्टन और वाइस कैप्टन भी अच्छे खासे सेट हो चुके तो आप चलते दूसरी टेम पर तो इसे उमें क्लोज करना होगा अगर देखे तो यहाँ पर मेरे पास दो कीपर मैंने अल्रेडी बता दिया था इंगिलियों में शामिल है एक माध्यान का परफॉमस अच्छा रहा है लेकिन एक अकीब जो दूसरे कीपर इनका परफॉमस इतना अच्छा नहीं रहा है दो ही पॉइंट दिये थे उन्होंने लास्ट मैच में और उनके ओवराल भी दो ही पॉइंट है मेरे खाल से एक या दो ही मैचस खेले तो अभी फिलाल तो मैं उनको ले ले रहा हूं लेकिन थोड़ा रिस्की है तो आप सोच समझ के लिजिएगा उसके बाद ब्याटेंग के बात करें तो यह ज्याघिन को ले रहा हूँ और राहिमान त्री को ले रहा हूं इनका भी पर्फोरमस ठीक है इतना अच्छा तो नहीं है लेकिट आपर्फोरमस को पर मत कर सकते है तो एक हाट में कोई भूराय नहीं है अगर बात करें all-rounders के तो जहेड कान को आफकोस मैंने वापस लिया है और रिफर्ट को भी वापस ले रहा हूं के सानी को भी ले रहा हूं लेकिन एकी यहां पर डिफरंट है पिछली टीप में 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 पास एकी कीपर था और चार all-rounder थे लेकिन यहां पर दो कीपर होने को से वाज़े से तीनी all-rounder में ले पाया हूं वैसे भी काफी मतलब अगर अच्छा परफर्मस करते हैं तो आपको काफी फायदा हो सकते आपको ग्रैंड लिक जिता सकते या फिर अच्छे खासी अर्दिंग तो अकीप करा ही सकते क्योंकि इतने बुरे भी बल्लेवाज नही हमें यह अच्छा भी डिसीजन हो सकता है आपके ट्रम कार्ट साबित हो तो इसलिए वह यहाँ पर मैंने थोड़ा हट के सोचा है अगर गेनबाजी के बात करें तो ए मालिक जदा को ले रहा हूं उसके बाद पराशर को ले रहा हूं और एस गौतम को ले रहा हूं तो यहा करी सकते तो क्याप्टन और वाइस क्याप्टन की बात करें तो यहां पर देख सकते मैंने क्याप्टन बनाया एपराशर को और वाइस क्याप्टन रिफत को बनाया दोनों की डोनों बेस्टे दोस्तों अच्छे खासे एक अच्छे खासे गेनबाज है तो एक अच्छे खा अगर आप चाहिए तो उल्टा भी कर सकते हैं रिफत को क्याप्टन और पराशर को वाइस क्याप्टन भी बना सकते हैं क्योंकि रिफत एक यूज करना चाहिए तो कर सकते हैं लेकिन ग्रैंड लिक के लिए जरूर यूज की जिएगा क्योंकि काफी जबदस टीम बनी है और ऐसे प्लियर है जो कि अच्छा खेल सकते हैं परफॉमंस अच्छा नहीं है और काफी कम लोगों ने लिया हुआ है लेकिन यह प्लियर आपक प्लियर रिस्क्लियर रोस्तों शुरुवात में तो नहीं बता सकता आगे जरूरू बताओंगा एच माध्यान को मैंने इस टीम में लिया है लेकिन इस बार मैंने चाहर बैट्समंस को लिया है जहीर के डेल्डार उसके बाद एच अहमद और ए रहमान थ्री तो चार अच् को ड्राप करेंगे मोड्यर हमार दुस्तों परक्रक्वर्फरांस भाशन ऒंस में काफिच जबर दस्त रहा है उनको मैंने फैसी देट और आज होसकता है कि यह फेल हो जाएए और अगर यह फेल होते हैं और मैंने यहाँ पर उनको अधाए्ड किया झाओको काफी जादा हो कोच है तो हो सकता है यह गल्ब भी सावित हो लेकिन दोस्तों एक टीम में आइसा करने में कोई प्रब्लम है एक टीम का अल्रेडी हमने उनको कप्तान भी बनाए एक टीम में लिया भी है फिर से तीसरी टीम में अगर ड्रॉप कते हैं और वह सक्सेस हो जाता है तो आपको सोच थी मेरी इसलिए मैंने ऐसा किया है अगर बात करें गेन बाजी कि तो ए पराशरे एक खान को मैंने इस बार लिया और यूगवरी को लिया तो इस तरसे यह तीन गेन बाज भी अच्छी खासी गेन बाजी कर सकते हैं अगर आप पर वर्षा करेंगे तो काफी फाइदा हो सकता है तो कुल मिला के थोड़ी रिसकी लेकिन काफी अच्छी टीम बनी है और वाइस कप्टन के अगर बात करें तो इस जहिर को क्याप्टन और एच एमद को वास्क्याप्टन मना रहा हूं दोनों की दोनों अच्छी खासी बैटिंग कर सकते अच्छी खासे स्टाइक और यजितने से कोई नहीं रोख सकता तो काफी इसी बाते यहां पे थोड़ी दिश्क ज़रुर है लेकिन आपको ग्राण जीताने वाली बात है रोश्तो तो इस टीम को मैं अपको आफको सिर मालिक के लिए के लिए इस टीम को मैं 0% परसेंट को नहीं को लिए तो अच्छी खासी है लेकिन थोड़े रिस्क मैंने लिए जो कि जादा चेंज़ करने जाएंगे तो थोड़ा रिस्क हो सकता है तो आई होप आपको मेरी तीनोटी में और मेरा वीडियो जरूर पसंद आयोगा और अगर पसंद आयो तो उसे लाइक शेर और कमेंट जरूर कर दीजे चानल को भी अगर अब तक सब्सक्राइब ने क्या तो जाएंगे जरूर कर लीजे तो आपको बता सकते हैं और बीकुछ और भी आपडेट रहते तो वह भी आपको बता सको तो आज के वीडियो में इतने मिलते अगले उडियो में तब तक के लिए थेंक्यों धन्यवाद गुडबाय टेक केर